क्या वर्ल्ड कप से बैन हो सकता है पाकिस्तान जानी ये सवरव गांगुली की राये जम्मु कश्मीर के पुल्वामा में 14 फरवरी को हुए आतंकी हमले पल्वाम टेरर अटैक के बाद से वर्ल्ड कप में भारत और पाकिस्तान के क्रिकेट मैच के विरोड की मांग जोरों पर है ऐसे में यह सवाल भी लगातार पूछा जा रहा है कि भारतिये क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बी-सी-सी-आय इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आई-सी-सी से पाकिस्तान पर प्रतिबंद लगाने के लिए कह सकते हैं या BCCI आगामी विश्वकप ICC World Cup 2019 में पाकिस्तान का बॉयकार्च कर सकता है पुलवामा में हुए आतंकी हमले में CRPAP के 40 से अधिक जवान शहीद हो गए थे इसके बाद भारतिये फैंस और कई क्रिकेटर भी टीम इंडिया और BCCI से चिर प्रतियोगी पाकिस्तान से विश्वकप में नखेलने की अपील कर रहे हैं ऐसे में सुप्रीम कोड़ द्वारा नियुक्त कमीटी ओफ एड मिनिस्टेटर्स को नए ICC को एक खत लिखा जिसमें सभी सदस्यों से आतंको प्रोच साहित करने वाले देशों से संबंध खत्म करने की बात कही गई लेकिन पूर्व कप्तान सावरव गांगुली का मानना है कि पाकिस्तान पर प्रतिबंध लगवाना बहुत कठिन होगा सावरव गांगुली ने इंडिया टीवी से बादचीत में कहा सरकार ने भारत और पाकिस्तान के बीच द्विपक्षिय सीरीज को पहले ही परिभाशित किया है दोनों देश ऐसी कोई सीरीज नहीं खेल रहे हैं दोनों के बीच अंतिम सीरीज 2005 में खेली गई थी मुझे विश्वकप में पाकिस्तान के प्रतिबंधित किये जाने या अंतराष्ट्रे क्रिकेट में बहिशकार किये जाने पर संदेग है उन्होंने कहा ICC एक अलग संस्थान है विश्वकप एक अलगी वेंद मुझे लगता है कि ऐसा करना बहुत मुश्किल होगा यह मेरी नीजी राय है कि पाकिस्तान को विश्वकप या इंटरनाशनल क्रिकेट से बहिशक्रित करना संभव नहीं है विश्वकप अभी दूर है तब तक हमें देखना होगा कि क्या होता है गांगुली ने कहा बी सी सी आई इंडियन क्रिकेट के बारे में निर्ण ले सकती है लेकिन आई सी सी से यह उमीद करना मुश्किल होगा उन्होंने याद दिलाया कि किस तरह इंटरनाशनल ओलंपिक कमेटी ने आई एस एस एफ वर्ल्ड कप के फाइनल में पाकिस्तानी शूटरों को वीड़ा न दिये जाने के भारत के अनुरोध पर किस तरह हरेक किया था गांगुली ने कहा आप दविपक्षिय सीरीश के लिए किसी देश का बहिशकार कर सकते हैं लेकिन अंतराश्ट्रे क्रिकेट मन उसे बहिशक्रित करना आसान नहीं है मैं नहीं जानता कि भारत आई सी सी पर पाकिस्तान को बहिशक्रित करने के लिए कितना दबाव बना पाएगा लेकिन विश्वकप में पाकिस्तान पर प्रतिबंध लगाना आसान नहीं होगा